Hey guys, so welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ अपना व्लॉग, तो बने रहिए एंड तक, एंजॉय करते रहिएगा। और ये होने वाला है special birthday vlog of my daughter Roshni. तो नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा ज़रूर से, और फ्रेंड्स शेयर कर सकते हो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। So let's get started today's vlog. तो फ्रेंड्स, लंच बनाने से पहले मैं थोड़ा बहुत जो है ना बर्थडे का डेकोरेशन करने वाली हूँ।
ममा फेस here. वहाँ से अभी खींच दोगे तो ऊपर हो जाएगा ना।
तो रोशनी ने सारा कुछ बैलून फुलाया था, बस मैंने उसको लगा दिया है। टेबल डेकोर बाद में करूँगी। ये सारा कुछ तैयारी हो चुकी है, रोशनी ने सारा कुछ बैलून फुलाया है। तो आज इसका बर्थडे है, स्पेशल सेलिब्रेशन होने वाला, जितना हो सके मैं कर रही हूँ फ्रेंड्स। और बस अभी मैं करने वाली हूँ कुकिंग। तो ढेर सारी ब्लेसिंग्स दीजिए मेरी बेटी को। And my both daughters are my world actually, I would say. यही मेरी दुनिया है और मैं इन दोनों बेटियों की दुनिया हूँ एक्चुअली, है कि नहीं? <laughs> तो मेरे बच्चे मेरी जान है I would say, and I love both my daughters very much. तो एंजॉय कीजिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए चलते हैं कुकिंग करने। तो फ्रेंड्स, आज जो भी लंच में बनेगा रोशनी का फेवरेट होने वाला है। तो ये बासमती राइस है, इसे मैंने अच्छे से फुला के रख दिया था वॉश करके आधे घंटे के लिए करीब। तो इससे पुलाव अच्छे बनते हैं। और मैं कुकर में बनाने वाली हूँ Matar paneer pulao. तो मैंने पनीर मंगाया था जो कि रोशनी का बहुत ज़्यादा फेवरेट है। तो तो कुकर में मैंने डाला है थोड़ा सा ऑयल और इसमें तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, काली मिर्च, दालचीनी, जीरा वगैरह सब कुछ डाल लिया है। इसके पकने के बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ प्याज वगैरह। तो ये कुकर में बहुत ही अच्छे खिले खिले बनेंगे और थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का मैं बनाने वाली हूँ, जिससे कि जो Matar paneer pulao काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। तो इसमें हरी मिर्च और ये प्याज करीबन मैंने एक लिया है, उसको अच्छे से भून लेंगे। और इसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है बारीक कटा हुआ ये गाजर है, साथ में बीन्स है जो कि अच्छा सा कलर देगा। बाकी और कोई भी सब्जी इसमें नहीं डालना होता है, इससे हल्का सा कलर आ जाएगा और देखने में Matar paneer pulao काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगने वाला है। और इसको अच्छे से भून लूँगी। इसके भूनने के बाद बस मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ मटर। मटर की क्वांटिटी अच्छा डालिए। और इसके बाद थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करके इसको अच्छे से भून लेना है सारी सब्जियों के साथ। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ सोक किया हुआ ये बासमती राइस। तो मैंने लिया है इसमें दावत का बासमती राइस और बस इसको ऐड कर लिया। थोड़ा सा चलाएंगे, इसमें जो मॉइस्चर है ना एक्चुअली वो सूख जाए। नमक स्वाद के हिसाब से ऐड कर लेते हैं। और इसके बाद थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करके हल्का सा इसको चलाऊंगी, इसमें जो पानी है बस वो सूख जाए। तो जैसे मैंने एक कटोरी चावल लिया है ना, तो इसमें डेढ़ कटोरी बस इसमें पानी डालना होता है। रेशियो ये बिल्कुल प्रॉपर है। तो इसी कटोरी के नाप से मैंने एक कटोरी चावल लिया था, तो इसमें डेढ़ कटोरी मैंने पानी ऐड किया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अभी मैंने फ्लेम इसको स्लो रखा है, बाद में इसका लिड लगाएंगे। सबसे पहले मैं थोड़ा सा पनीर है ना उसको भून लूँगी। तो पनीर और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैं ऐड करने वाली हूँ। तो पनीर को मैंने क्यूब्स में कट कर लिया था। तेल को बिल्कुल अच्छे से हाई फ्लेम पर मैंने गर्म किया था और इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक मैंने पकाया था। हल्का सा बस इसके ऊपर बाद में थोड़ा सा मिर्च और नमक डाल देंगे ना तो इसमें जो है नमक मिर्च का फ्लेवर आ जाता है। और थोड़ी देर और भुनने के बाद इसको मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में और इसी जो ऑयल में ना थोड़ा सा मैं ड्राई फ्रूट्स को भून लूँगी। तो मैं इसमें थोड़ा सा काजू और काजू के पकने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करने वाली हूँ किशमिश। तो ये आप इस तरह से जब फ्राई करके डालोगे ना पुलाव में तो बहुत ज़्यादा अच्छे बनेंगे आपके पुलाव। तो अभी फ्लेम फ़िलहाल मैंने उसको स्लो करके रखा है कुकर का, ताकि ये जो है ना मैं कुक कर लूँ। तो इस तरह से मैंने थोड़े से तेल में ये ड्राई फ्रूट्स को भी भून लिया है, काजू और किशमिश। आप चाहे तो बादाम को भी भून सकते हैं। बस ये हल्का सा भुन चुका है और इन सबको मैं ऐड करने वाली हूँ कुकर में जिसमें कि पुलाव बन रहा है। तो बस उसमें ऐड कर दूँगी और हल्का सा जो मिक्स करके ना मैं इसको ढक कर रख दूँगी। आप चाहे तो इसमें एक चम्मच घी भी ऐड कर सकते हो। तो बस इसको हल्का सा मिक्स करने के बाद मैं इसको लिड लगा दूँगी। तो मैंने इसका लिड लगा दिया है, मीडियम फ्लेम पर इसको रख दिया है और एक सीटी आएगी, ये बन जाएगा। जब तक ये एक तरफ बन रहा है फ्रेंड्स, मैंने कुछ आलू को बॉईल करके रख लिया था। ये मेरे पास बेबी पोटैटोज़ है, इसका Bhuna Aloo मैं बनाने वाली हूँ, मसालेदार, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने आलू को तीन सीटी आने तक इसको कर लिया था बॉईल, प्रेशर कुक, और इसके बाद इसका ऊपर का स्किन निकाल लिया है। और ये जो बेबी पोटैटोज़ होते हैं ना उसके मैं बनाने वाली हूँ। आप चाहे तो बड़े आलू का अगर मीडियम साइज़ में रहे तो ठीक है, उसको डबल इक्वल हाफ्स करके भी बना सकते हो। और मैं थोड़ा सा रोस्ट करने वाली हूँ मसाले को। तो एक तड़का पैन में मैं डालने वाली हूँ थोड़ा सा जीरा एक छोटे चम्मच के करीब, और थोड़ा सा इसमें जो ऐड किया है धनिया, साबुत धनिया एक चम्मच के करीब इसमें सौंफ ऐड किया है। और इस तरह से मैं इसको थोड़ा सा पका लूँगी। थोड़ी सी मैंने काली मिर्च ऐड की है और साथ में साबुत लाल मिर्च को ऐड कर लीजिए। तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके मैंने सारा कुछ डाला है। जीरा है, सौंफ है, साबुत धनिया है, लाल मिर्च है, काली मिर्च है, और इन सबको हल्का सा मैं भूनूंगी, बहुत ज़्यादा नहीं। और इसका कलर थोड़ा सा चटकने लगेगा जब और अच्छी सी खुशबू आने लगेगी ना, बस मैं इसको रिमूव कर लूँगी और इसको मिक्सी में हल्का सा दरदरा मैं पीसने वाली हूँ। तो एक अच्छी सी खुशबू आने लगी है फ्रेंड्स, और बस मैं इसको पीस लूँगी। थोड़ा सा दरदरा कोर्स फॉर्म में पीसेंगे ना तो अच्छी बनेगी आपकी। तो इस तरह से मैंने मसाले को कर लिया है और बस अब मैं तड़का लगाने वाली हूँ आलू को। सबसे पहले मैं आलू को फ्राई करने वाली हूँ। तो थोड़ा सा मैंने तेल डाला है कढ़ाई में और जब तक वो गर्म हो रहा है इसको हाई फ्लेम पर एक्चुअली आलू को मैं फ्राई करने वाली हूँ। थोड़ा सा इस तरह से जो फॉर्क्स है ना, आप थोड़ा सा होल्स कर लीजिए, इसको प्रिक कर लीजिए। इससे क्या होगा, आलू में अंदर तक मसाले का टेस्ट आने वाला है। तो सारे आलू को इसी तरह से मैंने जो है ना प्रिक कर लिया है थोड़े से फॉर्क से।
और ये छोटे आलू है, बड़े साइज़ के आलू लेते हैं ना तो दो इक्वल हाफ्स में आप कट कर सकते हो। इसी तरह से प्रिक कर लीजिए और इससे मसाले का टेस्ट बिल्कुल अंदर तक जाने वाला है। और बस मैं इसको अभी फ्राई करने वाली हूँ फ्रेंड्स, और बिल्कुल हाई फ्लेम पर आपको इसको करना होता है। अच्छे से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो जाए ऑल साइड से, तब मैं इसको निकाल लूँगी। और जितना अच्छे से फ्राई करेंगे ना उसका ये टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आने वाला है। तो ये भुना आलू मसाला बहुत ज़्यादा यमी लगता है, पराठे रोटी से एंजॉय कर सकते हैं, इवन दाल चावल के साथ भी बहुत ज़्यादा टेस्टी जाता है। तो इस तरह से अच्छा सा कलर आ चुका है फ्रेंड्स, पूरे इक्वल जो है ना पक चुके हैं। ऑलरेडी ये बॉयल है फ्रेंड्स, तो इसका जो फ्राई करके आप बनाते हो तो टेस्ट ज़्यादा बेटर आता है। तो बस इसी ऑयल में मैंने थोड़ा सा जीरा ऐड किया है, थोड़ा सा हींग ऐड करना है और बस इसको हल्का सा पकाएंगे। और इसमें स्लाइस किया हुआ ये प्याज है, एक प्याज लिया है मैंने छोटा, और थोड़ी सी हरी मिर्च को मैंने स्लिट करके डाला। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक मैंने भून लिया था। इसके बाद अदरक लहसुन के पेस्ट को ऐड किया है। इसको भी हल्का सा भूनने के बाद मैंने इसमें ऐड किया है हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, स्वाद के हिसाब से नमक ऐड करना है और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल जो कच्चापन है ना मसाले का हट जाना चाहिए। थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे और इसको पकाएंगे तो ये अच्छा रहता है, वरना कई बार होता है ना कच्चापन रह जाता है। बट मैंने इसको अच्छे से भुना है, इस तरह से भी भून सकते हैं। और इसके बाद बस मैंने इसमें ऐड किया है ये फ्राई किया हुआ, बॉईल किया हुआ आलू अच्छे से, और बस इसको अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स। अब मैं इसमें हल्का सा थोड़ा सा पानी का छींटा दूंगी ताकि जो भी मसाले हैं ना अच्छे से एब्जॉर्ब कर जाए, पूरा फ्लेवर आलू में आ जाए। तो हल्का सा मैंने पानी छिड़क के इसको पाँच मिनट के लिए कुक होने दिया था ढककर स्लो फ्लेम पर। और इसके बाद जो सूखे मसाले हमने पीसे थे ना फ्रेंड्स दरदरा, उसे ऐड कर दिया है। और हल्के से खट्टेपन के लिए मैंने इसमें ऐड किया है अमचूर का पाउडर, और इसको अच्छे से थोड़ी देर के लिए मैंने भूना है फ्रेंड्स। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है ना तो लास्ट में इसमें थोड़ा सा नींबू का रस ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा खट्टापन टेस्ट और बढ़ाता है। बस इसमें मैंने ऐड किया लास्ट में धनिया पत्ता और इसको डिश आउट कर लूँगी। तो ये सूखा भुना जो है ना आलू मसाला काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसकी आलू की कतली भी बना सकते हैं फ्रेंड्स, तो वो मैं फिर कभी शेयर करने वाली हूँ, वो भी इसी तरह से बनता है। तो ये बन चुका है इस तरह से। तो ये भुना आलू मसाला ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। ये इवन जीरा आलू से ज़्यादा यमी लगता है, एक बार ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसा लगा। और ये एक तरफ मीडियम फ्लेम पर एक सीटी लग चुकी थी ये कुकर में, और आराम से जो स्टीम वगैरह निकलने के बाद मैं आपको इसको दिखाती हूँ। बिल्कुल खिले खिले एक एक राइस जो है ना एक्चुअली दाने बहुत अच्छे से खिले हैं और ये अच्छा खासा लॉन्ग ग्रेन रहता। मुझे तो पर्सनली यही चावल ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और वो बन चुका है फ्रेंड्स। और अब मैं बनाने वाली हूँ एक और फेवरेट डिश जो होने वाला है Paneer Masala. सिंपल तरीके से मैं बनाने वाली हूँ। और तेल को मैंने बिल्कुल हाई फ्लेम पर गर्म कर लिया था और इसको मैं पनीर डालकर इसको फ्राई कर लूँगी। जब ये गोल्डन हो चुका है फ्रेंड्स तब मैं इसको निकाल लूँगी एक प्लेट में। और ये सिंपल Paneer Masala सिंपल मसालों से बनने वाला है, फटाफट से बन जाता है, बट हाँ टेस्टी लगने वाला है डेफिनेटली। तो बस इसमें थोड़ा सा तेल मैंने और डाला था कढ़ाई में और इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ थोड़ा सा जीरा।
और बस इसके पकने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी। एक्चुअली प्याज वगैरह ना मैंने ऑलरेडी पीस उसके रख लिया था, काफ़ी सारा काम मैंने कर लिया था क्योंकि आज मुझे ना शॉप भी जाना है केक पिक करने के लिए। केक को हमने ऑलरेडी पहले से ही ऑर्डर कर दिया था, तो ये सारा काम भी अभी मुझे बाहर का निपटाना है। तो मैंने प्याज के पेस्ट के साथ थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट को ऐड करके तीन से चार मिनट अच्छे से मसाले को जो भून लिया था, जो प्याज वगैरह का कच्चापन है ना वो हट जाए। फिर इसके बाद हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर ऐड किया था।
नमक ऐड करके दो से तीन मिनट भूनना है।
जो भी कच्चापन है ना वो मसालों का अगर निकल जाता है तो सब्ज़ी अच्छी बनती है, वरना टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाता है। और अब मैंने इसमें डाला थोड़ा सा कसूरी मेथी और दो टमाटर को मैंने पीस लिया था, उसे ऐड कर लिया है प्यूरे। और बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ थोड़ा सा जो मलाई है ना वो ऐड करने वाली हूँ। ये फ्रिज में रखी हुई मलाई है, इसको डालने से क्या होता है ना थोड़ा सा इसमें घी रिलीज़ होता है फ्रेंड्स, और सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। तो मैंने इसमें बस दो चम्मच के करीब मलाई ऐड किया है, थोड़ा सा इसमें गरम मसाला ऐड किया है और इसको अच्छे से थोड़ा सा कुक कर लेंगे। जब ये कुक करते हैं ना तो इसमें से क्या होता है थोड़ा सा जो है ना घी रिलीज़ होगा, तो इससे सब्ज़ी अच्छी बनने वाली है। तो अक्सर मैं पनीर की सब्ज़ी में इस तरह से बनाती हूँ, आपने देखा भी होगा। तो बस इसमें हल्का सा मैंने पानी ऐड किया है, थोड़ा सा मिक्स कर लिया है और इसको ढककर रख दूँगी जब तक मसाले अच्छे से कुक ना हो गए। तो आप देख सकते हैं ऑयल बिल्कुल ऊपर आ चुका है। बस मैं इसमें डालूँगी फ्राई किया हुआ पनीर ऐड करूँगी। अगर आपको कढ़ाई पनीर बनाना ना तो थोड़ा सा जैसे पनीर आपने भुना है उसी तरह से थोड़े से मोटे टुकड़े में कटा हुआ प्याज और शिमला मिर्च भून कर भी इस समय डाल सकते हो, तो टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आने वाला है। तो मैं इसको सिंपल जो Paneer Masala बनाने वाली हूँ, क्योंकि ऑलरेडी paneer pulao तो बन ही रहा है, तो फ्रेंड्स वो बन चुका है, इसलिए मैंने इसको सिंपल रखा है। और इसके बाद के बाद थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया है और इसको थोड़ी देर के लिए मैंने पकने के लिए रख दिया था। फोर टू फाइव मिनट्स बाद ये बनकर तैयार है Paneer Masala. बस लास्ट में मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड किया है, साथ में इसमें एवरेस्ट का किचन किंग मसाला थोड़ा सा ऐड कर दीजिए, इससे सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। और पूरी का आटा भी मैंने लगा लिया था, थोड़ा सा नमक डालकर, और सेमी हार्ड सा डो तो मैंने तैयार किया था एक्चुअली जो पूरी बनाने के लिए। तो उसको मैंने थोड़ी देर दस पंद्रह मिनट रख दिया था आटे को। बस अभी मैं जो है ना पूरी सेक रही हूँ। तो आज जैसे कि नाइनटीन जैन है फ्रेंड्स, रोशनी का बर्थडे है, तो आज मैंने बोला था स्कूल मत जाना, क्योंकि स्कूल जाती ना तो फिर वही है शाम को फिर कोचिंग वगैरह करने के बाद वो साढ़े चार पाँच बजे तक घर आती। तो इससे अच्छा आज मैंने बोला कि ठीक है, अभी वैसे भी रिवीजन चल रहा है, तो मैंने बोला था स्कूल मत जाओ, घर पर ही रहो, सेलिब्रेट करते हैं। बट हाँ ट्यूशन इसको जाना है, तो ट्यूशन के लिए मुझे इसको छोड़ने जाना होगा। तो बस मैंने पूरी सेक दी थी, प्लेटिंग कर दी थी फ्रेंड्स, और यही है आज का हमारा लंच। और रोशनी को बस इसके बाद जो है ना थोड़ी देर बाद ही टाइम हो गया था, तो मैं इसको छोड़ने गई थी कोचिंग। और इसके बाद मैं लौट आई थी घर में, और फिर दोबारा से जब इसको लेने गई थी ना तो मैंने जो केक वगैरह पिक कर लिया था, जो ऑर्डर ऑलरेडी हमने मॉर्निंग में दे दिया था, और बिल्कुल फ्रेश से केक मिले थे। और कुछ चीज़ें मैंने जैसे हॉट डॉग वगैरह कुछ कुछ चीज़ें ली थी, और दादाजी का फेवरेट है ना इसके दादाजी का राज कचौड़ी चाट, वो मैंने लिया था, थोड़ा सा समोसा वगैरह वो सारा कुछ ले लिया था।
तो बस ये शॉप में उसी के जो ऑन द वे ही एक्चुअली पड़ता है, जहाँ रोशनी का कोचिंग है ना, वहीं पर ये शॉप है। यहाँ बेकरी के सारे आइटम मिलते हैं, अक्सर हम लोग यहीं से लेते हैं। तो बस मैंने ले लिया था और इसके बाद हम लोग थोड़ा सा जो शॉपिंग करके घर लौट आए थे केक वगैरह लेके। तो करीब शाम हो चुकी थी फ्रेंड्स और बस थोड़ा सा मैं टेबल डेकोर वगैरह करूँगी। तो टेबल वगैरह सारा कुछ डेकोर हो चुका था, रोशनी भी तैयार हो चुकी थी, मैं भी तैयार हो चुकी हूँ। तो सारा कुछ टेबल में मैंने जो कैंडल्स वगैरह ना वो सारा कुछ अरेंजमेंट कर दिया था और रोशनी रेडी है। अब केक कटिंग का टाइम है। बीच में कॉल आया था, इसकी दादी को भी वीडियो कॉल किया था, इसके पापा का कॉल आया था, उससे बात हुई और सारे लोग इसको विश कर रहे थे friends. And you can see smile on my baby's face and all I want lots and lots of blessings to my daughter friends. बहुत सारे ब्लेसिंग्स दीजिए मेरी बच्ची को और अच्छे से पढ़े लिखे और अपने जो है ना खुद का और अपने परिवार का नाम रोशन करे, बस यही चाहती हूँ मैं। और मेरे तरफ से जो बन सका मैंने पूरा किया है। पापा भी रेडी हो चुके हैं, बस कैंडल वगैरह जो है ना उसको लिट कर रही हूँ। और यही है आज का एक्चुअली हम लोग लेके आए थे, हर बार थोड़ा सा चेंज कर लेते केक को, तो इस बार बटर स्कॉच वाला केक लिया था और काफ़ी ज़्यादा ये फ्रेश था एक्चुअली। तो बस ये कैंडल हमने लगा दिया है। अब काटने की बारी, तो रोशनी अपना सेल्फी ले रही है क्योंकि वो अपने मोबाइल में स्टेटस में लगाने वाली है और उसके फ्रेंड देखेंगे। तो बच्चे का भी अपना एक लाइफ होता है। And she is enjoying a lot. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Roshni, happy birthday to you. May God bless you, may God bless you. तो फ्रेंड्स इसके बाद हो चुका केक कटिंग और रोशनी को भी खिलाएंगे। और एक तरफ वीडियो कॉल पे मेरी बड़ी बेटी भी गाना गा रही थी, विश कर रही थी हैप्पी बर्थडे का। तो बस अभी रोशनी के लिए सबके लिए केक निकाल देती हूँ। और बस इसके बाद थोड़ा सा जो है ना नाश्ता वगैरह जो मैं लेके आई थी, समोसा और हॉट डॉग ये सब, तो बस वही सब करने वाले हैं। वैसे भी दोपहर का जो खाना है ना फ्रेंड्स वो भी रखा है। और ये थोड़ा बहुत जो नाश्ता करने के बाद ही ना किसी को फिर भूख ही नहीं लगी। रोशनी ने भी मना कर दिया था कि मैं नहीं खाऊंगी डिनर क्योंकि हॉट डॉग खाई थी। और ये पापा का फेवरेट पापड़ी चाट जो होता है ना, एक्चुअली ये राज कचौड़ी चाट है, ये और भी ज़्यादा उनको जो स्टफिंग वाली अच्छी लगती, तो मैंने उनके लिए यही लेके आई थी। और ये हॉट डॉग है, पापा हॉट डॉग नहीं खाते हैं। और ये काजू कतली थी और कुछ चॉकलेट्स वगैरह इसके जो फ्रेंड वगैरह के लिए भी लेके आई थी। बट नेक्स्ट डे इसका हॉलीडे पड़ गया है, दूसरे दिन भी स्कूल की छुट्टी है, तो कोई बात नहीं, फिर कभी दे देगी। वो चॉकलेट वगैरह लेके आए थे हम लोग, डेयरी मिल्क वगैरह। तो बस इसी तरह से जो है ना आज का सेलिब्रेशन हुआ है। और हमने जो जो अपने पसंद की चीज़ें हैं समोसा वगैरह एंजॉय किया।
तो मैंने थोड़ा सा रात में डिनर ज़रूर किया था, बट पापा ने, रोशनी ने नहीं किया था, क्योंकि मैंने दोपहर में तो लंच नहीं किया था, तो मुझे भूख लग गई थी।
तो फ्रेंड्स, आज का व्लॉग मैं ही एंड करती हूँ। मिलते हैं कोई अनदर व्लॉग के साथ, तब तक के लिए stay blessed and happy. Love you all, bye bye.